om shanti. आज पाँच दो दो हज़ार चौबीस, पाँच फरवरी दो हज़ार चौबीस, मीठे बाबा के मधुर मुरली का मुख्य सार। मीठे बच्चे, ये पढ़ाई है दी बेस्ट, इसे ही सोर्स ऑफ इनकम कहते हैं। पढ़ाई में पास होना है तो टीचर की मत पर चलते चलो। शिव बाबा कहते हैं बच्चे ये पढ़ाई सबसे अच्छी है, द बेस्ट है, इसे ही सोर्स ऑफ इनकम कहते हैं। अब इस पढ़ाई से आप कैसे इनकम कर सकते हो? पहले तो अपनी आत्मा को सात गुणों रूपी इनकम से भर सकते हो, आय से भर सकते हो। दूसरा, हम अष्ट शक्तियों से भर सकते हैं। तीसरा, बाबा हमें इक्कीस जन्म सुख का वर्षा देते हैं। तो ये पढ़ाई हमारी बहुत बड़ी सोर्स ऑफ इनकम है। इंश्योर करते हैं स्वयं को। तो इस पढ़ाई में अगर पास होना है तो क्या करना है? शिव बाबा जो हमारा सुप्रीम टीचर है उसकी मत पर चलते चलो। प्रश्न है aaj ki murli से, बाबा ड्रामा का राज जानते भी अपने बच्चों से कौन सा गुप्त पुरुषार्थ कराते हैं? उत्तर, अब शिव बाबा जानते हैं नंबर बार ही सब बच्चे सतोप्रधान बनेंगे। एक पिता जानता है उसके बच्चे में कितनी सामर्थ्य है, वो इस ज्ञान मार्ग में कितना पुरुषार्थ कर सकते हैं। बाबा तो ये जानते हैं कि मेरे बच्चे हर एक नंबर बार पुरुषार्थ कर रहे हैं इस ज्ञान मार्ग में आगे बढ़ने के लिए। लेकिन बच्चों से सदा यही पुरुषार्थ कराते हैं कि बच्चे ऐसे पुरुषार्थ करो जो सजाएं ना खानी पड़े। सजाओं से छूटने के लिए जितना हो सके बहुत प्यार से शिव बाबा को याद करो। चलते फिरते उठते बैठते याद में रहो तो बहुत खुशी होगी। चलते फिरते उठते बैठते जब शिव बाबा की याद में रहो तो बहुत खुशी होगी। आत्मा तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएगी। धारणा के लिए मुख्य सार है पहला नंबर, स्वयं भगवान हमारे पर मेहरबान हुआ है, वह हमें पढ़ा रहे हैं, इस नशे में रहना है। पढ़ाई सोर्स ऑफ इनकम है, इसीलिए इसे एक दिन भी मिस नहीं करना। स्वयं भगवान हमारे ऊपर मेहरबान हुआ, स्वयं भगवान ने हमें चुना और वो हमें रोज पढ़ा रहे हैं। इस नशे में अपने को स्थित करना है। पढ़ाई हमारी सोर्स ऑफ इनकम है, इससे हम बहुत सारी इनकम, बहुत सारा धन प्राप्त करते हैं, ज्ञान धन प्राप्त करते हैं, सात गुणों से भरपूर हो जाते हैं। तो इसीलिए इस पढ़ाई को एक दिन भी मिस नहीं करना है, एक दिन भी छोड़ना नहीं है। दूसरा, अथाह खुशी का अनुभव करना और कराना है। अब बाबा मिला हमको, हम भी स्वयं परमात्मा मेहरबान हुए, स्वयं परमात्मा में पढ़ा रहे हैं, तो खुश रहना है और खुशी का अनुभव कराना है। चलते फिरते अपने को आत्मा समझ शिव बाबा की याद में रहकर आत्मा को सतो प्रधान जरूर बनाना है। वरदान है aaj ki murli से, समय प्रमाण हर शक्ति का अनुभव प्रैक्टिकल स्वरूप में करने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भव।
मास्टर का अर्थ है जिस शक्ति जिस समय आह्वान करो वो शक्ति उसी समय प्रैक्टिकल स्वरूप में अनुभव हो। ऑर्डर किया और हाजिर। हमने जिस शक्ति का जब आह्वान किया उस समय वो हमें तुरंत बाबा कहते हैं अनुभव हो। प्रैक्टिकल ऑर्डर किया और वो शक्ति हाजिर। कहीं पर हमें सहन करना है तो वो सहन करने की शक्ति अगर हमें समय पे नहीं काम आई तो बाबा कहते हैं फिर क्या फ़ायदा। तो ऑर्डर किया कि हमें सहन करना है, सहन शक्ति, निर्णय लेना है किसी बात का, तो निर्णय शक्ति का ऑर्डर किया और निर्णय शक्ति हमारे अंदर आई। हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। ऐसे नहीं कि आप ऑर्डर करो सहन शक्ति को और आ जाए आपके सामने सामना करने की शक्ति, तो उसको मास्टर नहीं कहेंगे। ट्रायल करो, जिस समय जो शक्ति आवश्यक है उस समय वही शक्ति कार्य में आती है। एक सेकंड का भी फर्क पड़ा तो जीत के बजाय हार हो जाएगी। अगर हमको इस समय ज़रूरत है निर्णय करने की शक्ति की, हमें कुछ निर्णय करना है और उस समय याद आ जाए हमको सहन शक्ति, तो बाबा कहते हैं जिस समय जो शक्ति अगर समय पे याद नहीं आती, एक सेकंड का भी फर्क पड़ा तो जीत के बजाय हार हो जाएगी। स्लोगन है aaj ki murli से, बुद्धि में जितना ईश्वरीय नशा होगा कर्म में उतनी ही नम्रता हो। जितना बुद्धि में ईश्वरीय नशा रहेगा उतना आपके कर्म भी नम्र बन जाएंगे, नम्रता आ जाएगी। आज के बड़े सामान का अभ्यास करेंगे। मैं मास्टर सर्वशक्तिमान आत्मा हूँ। मैं मास्टर सर्वशक्तिमान आत्मा हूँ। एक मिनट के लिए शक्तियों के सागर परम पिता परमात्मा शिव बाबा की याद में अपने मन बुद्धि को स्थिर करेंगे।